मैं इंजीनियर उमेश कुमार शर्मा, निदेशक DS science academy, Gangapur city, Rajasthan, अपने सभी प्यारे बच्चों को आने वाले नववर्ष 2022 की बहुत सारी शुभकामनाएं और बधाइयाँ देता हूँ। बच्चों, आप स्वस्थ रहो, प्रसन्नचित्त रहो, आप बहुत अच्छा पढ़ सको और अपना भविष्य उज्जवल बना सको, ईश्वर से मेरी यही कामना है। मैं अपने उन सभी अभिभावकों के लिए बहुत सारी शुभकामनाएं देता हूं जो DS Science Academy से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जुड़े हैं। DS Science Academy के यूट्यूब सब्सक्राइबर के सभी साथीगणों को, फेसबुक चैनल के सभी दोस्तों को मैं धन्यवाद देता हूं और इस नए नववर्ष की बहुत सारी शुभकामनाएं प्रेषित करता हूं। और मुझसे या मेरे DS Science Academy से जुड़े किसी भी सदस्य से जुड़े उन सभी साथियों को मैं धन्यवाद देता हूं और हृदय से मैं आप सभी को नमन करता हूं कि आपने हमेशा मेरा, मेरी संस्था का या मेरी संस्था के सदस्यों का किसी न किसी सदस्य का संबल और उसका हौसला बढ़ाया, उन्हें ऊर्जावान रखा। इस आने वाले नववर्ष में मैं अपने सभी विद्यार्थियों से जो यहाँ पढ़ करके चले गए हैं या आज जो पढ़ रहे हैं, मैं उन सभी से अपने मन की कुछ बातें कहना चाहूंगा। मैं चाहूंगा, मैं उनसे ये अपेक्षा रखूंगा कि जीवन में अनेक जटिलताएं कुछ लोगों की कुटिलताओं के कारण उत्पन्न हो सकती हैं। ऐसे में आप अपना धैर्य रख, अपने प्रयास जारी रखना, अपने आप को सरल और सहज बनाए रखना, आप निरंतरता और गतिशीलता बनाए रखना, जीवन को नवीन आयाम देते रहना, आप अपने संकल्प को सदैव अपने सकारात्मक प्रयासों से सींचते रहना, आप उद्देश्य की प्रतिबद्धता और कटिबद्धता को निरंतर दोहराते रहना, अपनी खूबियों को पहचानते रहना। इन्हीं बातों का ध्यान रखकर तो आप विषम परिस्थितियों को भी मात दे सकते हो। नए वर्ष 2022 की मैं बहुत सारी मंगल कामना करता हूं। आपको पता होगा पिछले 2-3 वर्षों में कोरोना काल की भयावहता से इस नववर्ष पर इतनी खुशी नहीं हो रही है जितनी आज से 3-4 साल पहले हुआ करती थी। जब व्यक्ति अपने आप को तैयार करता था, अपने परिवार को तैयार करता था, नई सोच के साथ, नई उमंगों के साथ, नई ऊर्जा के साथ। लेकिन आज की स्थिति पिछले 2 सालों से अलग है और कोरोना की भयावहता का मंजर हम सभी ने बहुत अलग-अलग तरह से देखा है। हम बहुत सारी चुनौतियों को हमने फेस किया है। ऐसे अनछुए पहलुओं से हमें रूबरू होना पड़ा है। बहुत सारे दुख, बहुत सारी समस्याओं को हमने या तो अपने ऊपर देखा है या अपने साथियों के ऊपर देखा है।
साल 2020 का रहा हो या 2021 का रहा हो, अपनी आँखों से हमने, हम सभी ने अपने साथियों, संबंधियों और परिचितों को इस दुनिया से रुखसत होते हुए देखा है। उनका इतना जल्दी जाना तो तय नहीं था, लेकिन इस कोरोना काल की विभीषिका के कारण वो आज हमारे बीच नहीं है। इतना सब होते हुए एक बार तो ऐसा लगने लगता था कि इस नश्वर जीवन का कोई भरोसा नहीं है। हम जब तक जीवन है तब तक हमें अपनी नैतिकताओं को, अपने आदर्शों को और अपनी जिम्मेदारियों को उठाते रहना चाहिए। पता नहीं ईश्वर का बुलावा कब आ जाए। लोग हमें अपनी अच्छाइयों के लिए, अपने विचारों के लिए और अपने सिद्धांतों के लिए याद रख पाएं, इससे भला और क्या बढ़िया बात हो सकती है। आज के इस शुभकामना संदेश में मैं आप सभी का ध्यान उन बिंदुओं पर ले जाना चाहूंगा और DS Science Academy की तरफ से जो कुछ नई चीजें हैं, नए अनाउंसमेंट हैं, उन्हें भी मैं इस पावन अवसर पर बताना चाहूंगा कि वो बहुत सारी ऊंचाइयों के लिए बहुत सारे सपने देखें। बहुत बड़ा आदमी बनना इतना जरूरी नहीं है जितना कि एक अच्छा और जिम्मेदार नागरिक बनना है। मैं उन सभी बच्चों को धन्यवाद दूंगा जो यहाँ से पढ़ करके गए और जिन्होंने अपना करियर बनाया। उन सभी अभिभावकों को मैं धन्यवाद दूंगा जिन्होंने DS Science Academy पर भरोसा किया और यह जानते हुए कि यहाँ से बड़ी कोचिंग इंडस्ट्री मात्र दो या ढाई घंटे की दूरी पर हैं, इन सब के बावजूद भी उन्होंने DS Science Academy पर भरोसा करके अपने बच्चों के करियर को हमारे ऊपर सौंप दिया। ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। कोई अभिभावक अपने बच्चों पर कोई एक्सपेरिमेंट नहीं करना चाहता। जब तक उसे ये भरोसा न हो जाए तभी वह अपने बच्चों को ऐसी जगह एडमिशन दिलाता है। हालांकि DS Science Academy ने हमेशा से अपने बच्चों को अपने अभिभावकों का दिल और भरोसा दोनों जीता है। लगातार हमने अपेक्षाओं से अधिक भीषण चुनौतियों के बीच भी श्रेष्ठतम परिणाम दिए हैं। तहे दिल से मेरा उन सभी अभिभावकों को धन्यवाद, मेरा उन सभी सहयोगियों को भी धन्यवाद जो DS Science Academy में कर्मचारी के रूप में, जिम्मेदार कंधों के रूप में मेरे साथ लगातार जुड़े रहे हैं, आज जुड़े हुए हैं और बहुत सारे लोग जो अभी जुड़ रहे हैं, उन सभी का मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं। समय कठिन था, मुझसे जो बन पाया मैंने अपनी जिम्मेदारियों के तहत, मेरे अपने सिद्धांतों के तहत मैंने उनके लिए किया, लेकिन मैं हमेशा यह मानता हूं कि उन्होंने मेरे लिए जो किया मुझसे किए जाने वाली स्थितियों से बेहतर था। मुझे उन सभी पर बहुत गर्व है जो मेरे साथ मेरे सहयोगी रहे हैं। हाँ, मेरे दिमाग में एक बात हमेशा चलती रही है कि मैं कभी का कभी किसी का भरोसा न तोड़ूं, और इसी सोच और इसी ऊर्जा के साथ मैं उनकी ऊर्जा को बढ़ाता हूं। कई बार मैं उनसे ऊर्जा लेता हूं और कई बार मैं उनको ऊर्जा देता हूं, और यही सिलसिला चलता रहा है। इसी बीच हमने यह भी देखा कि टीम भावना क्या होती है, टीम वर्क क्या होता है। ये हमने बहुत करीबी से देखा और हमने पिछले साल ही, जैसा कि आप में से ज़्यादातर लोगों को पता है, कुछ लोगों को हो सकता है कि पता न हो, कि हमने बचपन स्कूल जो under the guidance of DS science academy संचालित किया कर्मचारी कॉलोनी में, दो या तीन महीनों में ही साढ़े आठ सौ विद्यार्थियों का एडमिशन हो जाना, बच्चों का, अभिभावकों का DS Science Academy पर इतना भरोसा दिखाना, यह दर्शाता है कि DS Science Academy ने विद्यार्थियों के लिए और अभिभावकों के लिए कितने समर्पित भाव से पिछले पंद्रह वर्षों में अपने आप को प्रदर्शित किया है। और हम जानते हैं कि प्राइमरी एजुकेशन सिस्टम बहुत मजबूत होना चाहिए और वह दिखावे के हिसाब से तो बिल्कुल ही ना होना चाहिए। हाँ, बच्चों की सारी एक्टिविटीज़ होनी चाहिए, बच्चों को, बच्चों की हर लेवल पर ग्रोथ हो, उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखा जाए, उनके पर्सनैलिटी का ध्यान रखा जाए, उन्हें करीब से तैयार किया जाए। इन्हीं सिद्धांतों के साथ हमने वहाँ पर फ्लुएंट इंग्लिश के साथ कई नई चीज़ों को स्टार्ट किया है ताकि बच्चों में आज की मॉडर्न एजुकेशन सिस्टम को वो पकड़ पाएँ और उनके साथ चल पाएँ और हर तरीके की अपडेटेड जो सुविधा होनी चाहिए उन्हें हम प्रोवाइड कर रहे हैं और आगे हम इससे और ज़्यादा अपडेट करने की कोशिश करेंगे। DS science academy senior secondary school Nasiya colony में संचालित है। यहाँ हमने हमेशा यह न्यायिक कदम उठाए हैं कि बच्चों को अच्छे टीचरों से पढ़ाया जाए, उन्हें क्वालिटी एजुकेशन दी जाए और उन टीचर्स को अच्छा वेतनमान दिया जाए जिनकी कि वो लायक हों। यही वजह है कि आज DS Science Academy के बहुत सारे विद्यार्थी डॉक्टर, इंजीनियर, जज, कलेक्टर जैसे महत्वपूर्ण पदों पर देश सेवा का कार्य करके देश की प्रगति में अपना महत्वपूर्ण योगदान दे रहे हैं। जब उनसे बात होती है तो हमें बहुत गर्व की अनुभूति होती है कि हमने उनके लिए उस जमाने में यदि यह न्यायपूर्ण डिसीजन नहीं लिया होता तो बच्चे शायद आज उस मुकाम पर नहीं पहुंच पाते। इस नए सत्र में हम एक नया अनाउंसमेंट करने जा रहे हैं कि आज हमारे परिक्षेत्र में DS Science Academy इंस्टीट्यूट जो एफसीआई माल गोदाम रोड पर खुलने जा रहा है, यह एक मार्च को इसका इनॉग्रेशन किया जाएगा। क्योंकि हम जानते हैं कि कक्षा बारह के बाद गंगापुर सिटी या परिक्षेत्र में ऐसा कोई भी इंस्टीट्यूट नहीं है जो आईआईटी और नीट की उतने अच्छे ढंग से बच्चों की तैयारी करा सके और उनका बेहतर सिलेक्शन दे सके। क्योंकि कक्षा बारह क्लियर करने के बाद बच्चे के पास बहुत कम समय होता है, उसको एक नियत वर्ष में ही वो सिलेक्शन लेना होता है। वह जब किसी बड़े कोचिंग इंडस्ट्री में एडमिशन लेता है तो वह उस बालक उनके लिए केवल एक कस्टमर की तरह ही होता है। DS Science Academy ने लास्ट ईयर जो टारगेट बैच स्टार्ट किया था उसमें हमारा सिलेक्शन रेट 50% रहा है, जो मुझे लगता है कि इस राजस्थान ही नहीं बल्कि भारतवर्ष में सर्वश्रेष्ठ रहा होगा। और हम एक ऐसा कैंपस प्रोवाइड कर रहे हैं जिसमें ट्वेल्थ पास होने के बाद बच्चों को बहुत अच्छी कोचिंग के लिए कोटा या जयपुर जाने की आवश्यकता नहीं होगी। वह बच्चा यहीं से ही अपने अभिभावकों की सेफ्टी में ही क्वालिटी एजुकेशन लेकर के अप, अपने मुकाम को हासिल कर पाएगा। एक मार्च से इंस्टीट्यूट एडमिशन के लिए अपनी क्वारीज के लिए तमाम फैसिलिटीज़ के लिए उपलब्ध होगा, जिनमें इसके बारे में तमाम वो सारी चीज़ें, वो सारी बातें हम चाहेंगे कि हम उसका एक अलग से वीडियो बना दें, क्योंकि आज नववर्ष 2022 की मंगल कामना करते हुए आप सभी लोगों से रूबरू हो रहा हूं, तो मैं चाहूँगा कि इसको मैं शॉर्टली ही इंट्रोड्यूस करूं। मुझे बहुत गर्व महसूस होता है कि आज मेरी टीम बहुत मजबूत है, बहुत सक्षम है और DS Science Academy में जुड़े उन सभी लोगों का मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद देता हूं। और जो हमारी टीम में जो जिम्मेदार कंधे हैं, जिन पर संस्था को गर्व है, जैसे हमारे academic head Shri Ashutosh sir, head of department physics, हमारे Chief coordinator head of department mathematics Shri Atul Sharma sir, NEET department head physics Shri Diwan Faujdar sir, HOD chemistry department head Shri Gajanan sir और HRD head Shri Harish Chaturvedi ji sir, MD Shri Pradeep Yadav ji sir, head of department biology doctor Walia sir और सभी जिम्मेदार कंधे जूनियर विंग के हों या सीनियर विंग के हों, मेरी अपनी टीम से जुड़े सभी सदस्यों का मैं बहुत तहे दिल से धन्यवाद देता हूं, जो संस्था को आगे ले जाने में दिन रात अपनी ईमानदारी से लगे हुए हैं। हाँ, मैं अपने बच्चों से या अपने अभिभावकों को आज यह मैसेज जरूर देना चाहूँगा कि जब आप अपनी मंजिल तय कर रहे हों, आपको कुछ बनना हो, तो उन सब में बहुत जरूरी हो जाता है कि आपका व्यक्तित्व का निर्माण हो। आप यदि गरीब हो तो आपको अपनी खुददारी पर गर्व हो, आपको अपनी ईमानदारी पर गर्व हो, आपसे जुड़े लोग आप पर तब भी नाज कर सकें जब आप अपने जीवन को जरूरत के हिसाब से कम सीमाओं में ही तय कर रहे हों, लेकिन फिर भी आपको अपने आप का गर्व महसूस हो। गरीबी कोई अभिशाप नहीं है। कुछ लोग जो अमीर होने का सपना देखते हैं, वो अमीरी इस हद तक तो ठीक है कि आप अपनी जरूरतों को पूरी कर सकें, आपके सपने पूरे हो सकें, साथ-साथ आप दूसरों के काम आ सकें, गरीबों की मदद कर सकें और जरूरतमंदों की मदद कर सकें, तो ऐसी अमीरी भी समाज के लिए बहुत अच्छी है। लेकिन यही समाज आपको नापसंद करना शुरू कर देगा यदि आप में यह गुण अमीर होने के बाद भी नहीं है तो। प्राय ऐसा देखने में आता है। हमें पता नहीं हम कितने महान बन पाएंगे, लेकिन महानतम श्रेणी में यदि शून्य से शुरुआत करें तो कम से कम हमें दूसरों की मदद तो करनी ही चाहिए, जरूरतमंदों को साथ लेकर चलना चाहिए, उनका सहयोगी होना चाहिए, दूसरों का विश्वास जीतना चाहिए। मैं एजुकेशन इंडस्ट्री से हूँ, मैंने ट्यूशन पढ़ाने से लेकर आज तक पढ़ाई को मन से अपनाया है और मैंने अपने बच्चों को तहे दिल से पढ़ाया है। साथ ही साथ ही कुछ लोग जुड़ते गए और आज वो मेरे साथ में, मेरे सहयोगी के रूप में मेरे साथ जुड़े हुए जितने भी लोग हैं, उन सबके साथ में जो भी लोग डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जुड़े हैं, मैं उन सब के साथ इस बात का वादा करता हूं कि मैं कभी किसी का भरोसा न तोड़ पाऊं। मैं ऐसा बनना चाहता हूं और शुरू से ही मेरा ऐसा मकसद रहा है कि किसी का भी भरोसा ना टूटे, चाहे वो हमारे यहाँ पढ़ने वाला विद्यार्थी हो, चाहे एक अभिभावक हो, चाहे यहाँ पर रहने वाला एक शिक्षक हो, हम हर कीमत पर उनके भरोसे पर खरे उतरें। वैसे तो हम में से जो भी लोग जो भी काम कर रहे हों, उनकी नैतिक जिम्मेदारी बनती है कि आप दूसरों का भरोसा जीतें। हाँ, ये बात तय है कि DS Science Academy के सिद्धांतों में हम ये चीज शामिल करना चाहते हैं कि जो यहाँ पढ़ेगा या जो यहाँ पढ़ाएगा उसके साथ चीटिंग कतई नहीं होगी, न्यायपूर्ण डिसीजन लिए जाएंगे। और अंत में मैं अपने सभी बच्चों को, अपने सभी अभिभावकों को साफ तौर पर यह कहना चाहता हूं कि अपने लिए सपने देखें, अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए अपनी मंजिल को जो पाना चाहते हैं उस मंजिल के बारे में सोचें। और हमें यदि आप ये लायक समझते हो तो इस सफर में यदि हमारा साथ दे सकते हैं तो आप हम पर भरोसा करें, हमसे जुड़ें। हम आपके सपने को अपना सपना समझकर उसे पूरा बनाने में पूरी कोशिश करेंगे और हम अपनी तरफ से इस हद तक कोशिश करेंगे कि आप हम पर गर्व महसूस कर सकें। नववर्ष में हम सभी लोगों को सुरक्षित रहना है, अनुशासित रहना है और एक दूसरे का ध्यान रखना है। साथ में मेरी ये भी गुजारिश है कि आप सभी लोग अच्छे से सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें, मास्क लगाएं और अपने परिवार को भरपूर न्यूट्रिएंट्स वाला खाना खिलाएं। सब लोग मिलजुल कर रहें, खुश रहें, एक दूसरे का साथ दें, एक दूसरे की ऊर्जा बने, सकारात्मक ऊर्जा बने। आप सभी लोगों का तहे दिल से धन्यवाद।